नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फ्रेम में जो आप मशीन देख रहे हैं ये है Indian Air Force का एच पी टी बत्तीस Deepak Aircraft. और ये Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता था एयरफोर्स के लिए। जो इसका मेन काम था एयरफोर्स में वो था ये कि ये एक प्राइमर ट्रेनर aircraft था। इससे जो नए पायलट आते थे Indian Airforce में उनको ट्रेनिंग दी जा दी जाती थी। ये टू सीटर aircraft है। इसमें दो क्रू मेंबर बैठ सकते हैं, एक स्टूडेंट और दूसरा इंस्ट्रक्टर। और जो इसकी लेंथ है वो है करीब 25 फुट 4 इंच। और जो इसका विंग स्पैन है, विंग जो इसके दोनों तरफ पर लगे हुए हैं एक कोने से दूसरे कोने तक, ये है करीब 31 फुट 2 इंच। और जो इसकी हाइट है वो है 9 फीट 7 इंच। और जो इसका अपना भार है, खुद का भार, वो है करीब एक टन चौंतीस किलो। और ये करीब 300 किलो के आसपास वज़न लेके उड़ सकता था, यानी दो बंदों को ये आराम से लेके उड़ता था। और जो इसमें इंजन लगा था वो था 260 एचपी का। 260 एचपी का इंजन था, जो कि एक अमेरिकन कंपनी के द्वारा बनाया गया था, जिसका नाम था ले कमिंग। ले कमिंग इंजन प्रोवाइड करती थी Hindustan Aeronautics को इस aircraft के लिए। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड थी वो थी 281 किलोमीटर प्रति घंटे की। और आ, मैं आपको आ, एक चीज़ और बताता हूँ, जो इसने पहली उड़ान भरी थी वो भरी थी 1977 में। और इसमें कुछ फेरबदल करके फिर इसको उन्नीस सौ उनासी में फिर उड़ाया गया, जो इसकी दूसरी उड़ान थी। और जो इसकी तीसरी उड़ान थी वो थी 1981 में। 1981 के बाद Indian Airforce ने इसको ओके कर दिया और उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में ये Indian Air Force के बेड़े में शामिल कर लिया गया ट्रेनिंग देने के लिए। और करीब 2009 तक ये Indian Airforce इसका इस्तेमाल करती रही है, इस तरह के aircraft का ट्रेनिंग देने के लिए पायलट्स को। और 2009 में एक एक्सीडेंट की वजह से Indian Airforce ने इस तरह के सारे aircraft को हटा दिया और इसकी जगह किसी दूसरे aircraft ने ले ली। और जो जि, जितने भी ये aircraft थे धीरे धीरे करके इनको इंडिया की अलग अलग स्टेट में रखा जा रहा है। और उनमें से एक ये उत्तराखंड के jaspur शहर में है। अगर कभी आप यहाँ से निकलो तो आप इसे ज़रूर देख सकते हैं। आ, इस तरह की वीडियो मैं आपके लिए आपके लिए लाता रहूँगा। कैसी लगी वीडियो आप ज़रूर बताना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। धन्यवाद।